हेलो बच्चों, class eighth Hindi medium. So maths में हमने एक्सरसाइज 1.1 स्टार्ट करी हुई थी। तो लास्ट क्लास में आपको क्वेश्चन नंबर फोर करने के लिए दिया था। तो आई होप आप सबने कर लिया होगा और नहीं किया है या फिर कर लिया है तो आप अपने <clears throat> आंसर्स मैच कर लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर फोर था, निम्नलिखित के गुणात्मक प्रतिलोम ज्ञात कीजिए। तो गुणात्मक प्रतिलोम क्या होते हैं कि जो ये संख्या है इसका उल्टा करना है हमें, ठीक है। और अगर घटा में है तो घटा में ही रहेगी, जमा में है संख्या तो जमा में, साइन नहीं बदलेंगे। तो तेरह का गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा, घटा एक बटे तेरह, ठीक है। घटा तेरह बटे उन्नीस का क्या हो जाएगा, ये घटा तो रहेगा ही और साथ में उन्नीस बटे तेरह, ठीक है। एक बटे पाँच का उल्टा क्या हो जाएगा, पाँच बटे एक, और पाँच बटे एक का मतलब पाँच ही होता है। अगला देखो, इसमें दो संख्याएँ दी हुई हैं तो इनका गुना कर लेंगे हम। पाँच को तीन से करेंगे, पाँच तिया पंद्रह, और घटा घटा जमा, और आठू सातू छप्पन। तो ये तो पहले हमने इसको गुना किया, ये घटा घटा जमा कर दिया, इसलिए जमा का निशान, पाँच तिया पंद्रह, आठू सातू छप्पन। अब इसका निकालना है गुणात्मक प्रतिलोम, तो इसका उल्टा कर देंगे, छप्पन बटे पंद्रह, ये इसका गुणात्मक प्रतिलोम आ जाएगा। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, उसमें भी दो संख्याएँ हैं, तो जिसके नीचे कुछ नहीं होता उसके नीचे हम एक मान लेते हैं। तो ए, दो एकम दो ऊपर वाली संख्याओं का गुना करेंगे, घटा घटा जमा हो जाएगा, और पांच एकम पांच, ठीक है। अब इसका गुणात्मक प्रतिलोम इसका उल्टा पांच बटे दो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद है नेक्स्ट हमारे पास घटा एक, तो इस, इसके जिस भी संख्या के नीचे कुछ नहीं होता यानी एक, तो इसका गुणात्मक प्रतिलोम क्या हो जाएगा, उल्टा कर देंगे, एक बटे घटा एक, एक बटे घटा एक का मतलब भी घटा एक ही होता है, ठीक है। तो अपने आंसर्स मैच कर लेना, जिन्होंने नहीं किए वो कर लेना। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ था कि निम्नलिखित में प्रत्येक के गुणन के अंतर्गत उपयोग किए गए गुणधर्म का नाम लिखिए। तो इसमें गुणधर्म लिखने थे, तो ये कौन सा गुणधर्म था, ये था गुणात्मक तत्समक। तो ये A multiply B is equal to B multiply A, जो गुणात्मक तत्समक वाला गुणधर्म था वो था। इसमें क्या है, घटा तेरह बटे सत्रह गुना घटा दो बटे सात इज इक्वल टू घटा दो बटे सात इज इक्वल टू घटा तेरह बटे सत्रह। तो ये वाला गुणधर्म कौन सा था, क्रम विनियमता। और ये वाला घटा उन्नीस बटे उनतीस गुना उनतीस बटे घटा उन्नीस, तो इसको अगर हम काट देंगे सारा तो वन आ जाएगा। तो ये कौन सा है, गुणात्मक प्रतिलोम गुणधर्म, ठीक है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स।
तो देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है कि छह बटे तेरह को घटा सात बटे सोलह के व्युक्त क्रम से गुना कीजिए। जो ये सा, घटा सात बटे सोलह है, इसका व्युक्त क्रम क्या होगा? व्युत्क्रम यानी इसका उल्टा करना है। इसका व्युत्क्रम हो जाएगा घटा सोलह बटे सात। तो छह बटे तेरह को इसके व्युत्क्रम से गुना करना है। तो घटा सात बटे सोलह का व्युत्क्रम घटा सोलह बटे सात। तो छह बटे तेरह का गुना करेंगे घटा सोलह बटे सात। फिर सोलह को छह से गुना करेंगे कितना आएगा? सोलह छिक छियानवे। और ये जमा का ये घटा का गुना करना सिखाया था कि जमा घटा तो घटा का निशान लगता है, ठीक है? और तेरह सत्ते इक्यानवे तो ये इसका उत्तर हो जाएगा, ठीक है? क्वेश्चन नंबर सिक्स। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कह रहा है? बताइए कौन से गुण धर्म की सहायता से आप ये संख्या दी हुई है को इसके रूप में अभिकलन करते हैं। तो ये कौन सा गुण लग रहा है इसमें? गुणात्मक साहचर्य गुणधर्म। तो साहचर्य गुणधर्म बताए थे, जोड़ के अंदर बताया था और गुना के अंदर। तो ये वाली संख्या देखो, एक बटे तीन गुना छ गुना चार बटे तीन और इसका ब्रैकेट। तो ये वाला साहचर्य वाला गुणधर्म ए गुना और बी गुना सी का ब्रैकेट। और यहाँ पे वही संख्याएँ हैं, एक बटे तीन, छह और चार बटे तीन, एक बटे तीन, छह और चार बटे तीन। लेकिन इस बार आगे ब्रैकेट आ गया। तो ये ऐसे बताया था ना, ए गुना बी गुना सी का ब्रैकेट और इधर ए गुना बी का ब्रैकेट गुना सी। तो ये वाला कौन सा गुणधर्म है? ये गुणात्मक, गुणा वाला साहचर्य गुणधर्म। अगर प्लस का साइन होता तो क्या हो जाता? जमा वाला साहचर्य गुणधर्म, ठीक है? योज्य साहचर्य गुणधर्म हो जाता, जोड़ वाला, ठीक है? फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट कि क्या घटा एक सही सही एक बटे आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटे नौ है? क्यों अथवा क्यों नहीं? ये बताना है कि क्या ये इसका गुणात्मक प्रतिलोम है? है तो भी क्यों है और नहीं है तो भी क्यों नहीं है, वो हमें बताना है। तो देखो, किसी भी परिमेय संख्या ए, कोई भी हमारे पास परिमेय संख्या है, उसका गुणात्मक प्रतिलोम उसका उल्टा होता है। हमें पता है, जैसे ए है तो उसका गुणात्मक प्रतिलोम एक बटा ए हो जाएगा, ठीक है। और ये जो ए है और इसका जो गुणात्मक प्रतिलोम है, इसका गुणा जब करते हैं तो ये दोनों कट जाएँगे तो कितना बच जाएगा, एक बच जाएगा। तो कोई भी संख्या और उसका गुणात्मक प्रतिलोम, कोई भी संख्या और उसका गुणात्मक प्रतिलोम अगर दिया है तो उनका जब गुना करते हैं तो सोल्व करके एक बचना चाहिए।
ठीक है, अगर एक बचता है तो वो उसका गुणात्मक प्रतिलोम मानेंगे और अगर एक नहीं बचेगा तो हम कहेंगे कि वो उसका गुणात्मक प्रतिलोम नहीं है। ठीक है, कोई भी संख्या और उसका गुणात्मक प्रतिलोम की गुणा करने पर, गुणा करके सोल्व करने पर एक बचना चाहिए। एक बचेगा तो मतलब वो उसका जो संख्या और गुणात्मक प्रतिलोम दिया है वो उस संख्या का गुणात्मक प्रतिलोम है और एक नहीं बचेगा तो नहीं है। ठीक है तो देखो ये हमसे क्या पूछा है कि ये इसका गुणात्मक प्रतिलोम ये है या नहीं तो हम इन दोनों की गुणा करके देखेंगे, अगर एक आएगा तो कहेंगे कि हाँ है और नहीं आएगा तो नहीं है। तो देखो ये है आठ बटे नौ और इसकी गुणा इसके साथ करनी है तो ये है घटा एक सही एक बटे आठ। तो ये मिश्रित भिन्न है, इसको साधारण भिन्न में बदल लेते हैं, आठ एकम आठ और फिर जो आता है उसमें एक जोड़ देते हैं तो कितना हो जाएगा नौ बटे आठ। ठीक है, आठ को इससे गुना करते हैं और जो उत्तर आता है उसमें ये ऊपर वाला जोड़ देते हैं, तो ये मिश्रित भिन्न की साधारण भिन्न बन जाती है। तो आठ एकम आठ जमा एक, तो ये कितना हो जाएगा घटा नौ बटे आठ। ठीक है, तो अब इसको हम सोल्व करेंगे तो घटा का एक आएगा। कैसे आएगा देखो, अगर इधर कर लेते हैं इसका, तो नौ को आठ से गुना करेंगे, नौ आठे कितना होता है बहत्तर, और नीचे भी नौ आठे बहत्तर, और ये जमा का ये घटा का, जमा घटा निशान कैसा आएगा घटा का। अब बहत्तर एकम बहत्तर, ये कट के कितना आ जाएगा घटा का एक आ जाएगा। ठीक है, तो घटा का एक आ गया, लेकिन अभी हमने कहा था कि अगर इनका गुना सोल्व करके एक आएगा तो वो उसका गुणात्मक प्रतिलोम होगा, लेकिन यहाँ क्या आ गया, ये तो घटा का एक आ गया। तो गुणनफल हो, एक होना चाहिए, घटा एक नहीं, इसलिए घटा एक सही एक बटे आठ का गुणात्मक प्रतिलोम आठ बटे नौ नहीं है। ठीक है, तो ये इसका गुणात्मक प्रतिलोम नहीं होगा क्योंकि इनका गुणा करके सोल्व किया तो घटा एक आया, लेकिन आना चाहिए था जमा का एक, तो इसलिए ये इसका गुणात्मक प्रतिलोम नहीं है। ठीक है, तो ऐसा ही सेम क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन कि क्या तीन सही एक बटे तीन का गुणात्मक प्रतिलोम जीरो पॉइंट तीन है। ठीक है, तो अगर है तो भी बताना है और नहीं है तो भी सेम जैसे ये वाला क्वेश्चन किया है हमने क्वेश्चन एट, वैसे ही क्वेश्चन नाइन करना है। इसको जीरो पॉइंट तीन को आप तीन बटे दस भी लिख सकते हो। ठीक है, तो तीन बटे दस लिख के और इसको मिश्रित भिन्न को सिंपल भिन्न बना के दोनों का गुणा करके देखना, अगर एक उत्तर आ जाए तो कहेंगे कि है और नहीं आएगा तो नहीं है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको खुद ट्राई करना है। इसके आगे हम करेंगे नेक्स्ट क्लास में।